मानवाधिकार आयोग में शिकायत कैसे करें? हेलो दोस्तों, BKJ Legal में आपका स्वागत है। आज चर्चा करेंगे Human Rights Commission के बारे में, जिसका गठन 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया। इसका गठन मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के माध्यम से किया गया, जिसमें 2006 में कुछ संशोधन भी हुआ। वर्तमान में भारत में नेशनल Human Rights Commission एवं 26 राज्यों में स्टेट Human Rights Commission कार्य कर रहे हैं। इस टॉपिक में चर्चा करेंगे कि मानवाधिकार क्या है, मानवाधिकार आयोग में शिकायत कहाँ और कब करें, मानवाधिकार आयोग में शिकायत कैसे करें, मानवाधिकार आयोग के क्या कार्य हैं। टॉपिक शुरू करने से पहले आप लोगों से अनुरोध है कि इसे ध्यान से पढ़ें या सुनें। अच्छा लगने पर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें एवं बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। चलते हैं टॉपिक पर। मानवाधिकार क्या है? भारत का राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग या राज्य मानवाधिकार आयोग एक स्वतंत्र विधिक संस्था है। यह भारतीय संविधान के द्वारा दिए गए मानवाधिकारों की रक्षा करता है। इसके अंतर्गत जाति, धर्म, भाषा आदि के आधार पर लोगों के बीच भेदभाव नहीं किया जा सकता है। मानवाधिकार के अंतर्गत वैसे अधिकार आते हैं जो जीवन को जीने योग्य बनाते हैं। इसके अंतर्गत गुलामी भी प्रतिबंधित है। आज पूरा विश्व ह्यूमन राइट्स पर विशेष जोर दे रहा है, क्योंकि यह मानव जीवन को बेहतर बनाने का प्रयास करता है। ह्यूमन राइट्स को इस ग्राफ से आसानी से समझा जा सकता है। Human Rights Commission में शिकायत कहाँ और कब करें? केंद्रीय स्तर पर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग नई दिल्ली में स्थित है। राज्य स्तर पर भी भारत में राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन किया गया है। राज्य के निवासी अपनी शिकायत राज्य मानवाधिकार आयोग में कर सकते हैं। आयोग में शिकायत घटना की तिथि से एक साल के अंदर करनी चाहिए। Human Rights Commission में शिकायत कैसे करें? अगर किसी भी व्यक्ति का ह्यूमन राइट्स का उल्लंघन होता है तो इसे प्रॉपर फॉर्मेट में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग या राज्य मानवाधिकार आयोग में शिकायत दर्ज कर सकते हैं। इसमें शिकायतकर्ता का पूरा नाम, लिंग, पूरा पता, जिला, राज्य का उल्लेख होना चाहिए। इसके साथ प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी एवं प्रूफ ऑफ एड्रेस संलग्न करना चाहिए। घटना स्थल का उल्लेख होना चाहिए। अपराधी व्यक्तियों का पूर्ण विवरण भी होना चाहिए।
शिकायत ऑनलाइन भी दर्ज की जा सकती है। कुछ राज्यों में मानवाधिकार आयोग में शिकायत का फॉर्मेट निश्चित है और कुछ में सादे कागज़ पर डिटेल्स लिखकर शिकायत की जाती है। आयोग के द्वारा सुनवाई की तिथि की जानकारी पत्र के माध्यम से दी जाती है। मानवाधिकार आयोग क्या कार्य करता है? मानवाधिकार आयोग में बाल श्रम, महिलाओं एवं बच्चों के खिलाफ हिंसा, भेदभाव एवं मनमानी तरीके से गिरफ्तारी आदि के मामले ज़्यादा आते हैं। इसमें शिकायत करने के लिए कोई फीस नहीं लगती है। Human Rights Commission के द्वारा दिए गए सुझाव को मानने के लिए सरकार बाध्य नहीं है। निजी व्यक्तियों द्वारा मानवाधिकारों का उल्लंघन देखना इसके कार्य क्षेत्र में नहीं आता है। Human Rights Commission के पास जांच करने के लिए कोई विशेष तंत्र नहीं है। एचआरसी के पास उन अधिकारियों को दंडित करने का अधिकार नहीं है जो इसकी अनुशंसाओं का पालन नहीं करते हैं, या भारत सरकार को या राज्य सरकारों को मानवाधिकार के उल्लंघन को रोकने के लिए महत्वपूर्ण कदम उठाने की सिफारिश कर सकता है। प्रत्येक साल 10 दिसंबर को मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। अयोग्य एवं असमर्थता प्रमाणित होने पर अध्यक्ष एवं सदस्य को हटाया जा सकता है। मानवाधिकार आयोग उन मामलों में हस्तक्षेप नहीं कर सकता जो न्यायालय में लंबित हैं। मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष या सदस्य जेलों का दौरा भी कर सकते हैं। सशस्त्र बलों से संबंधित मामलों पर एचआरसी के अधिकार सीमित हैं। मानवाधिकारों के क्षेत्र में काम कर रहे एनजीओ और संस्थाओं के प्रयासों को यह प्रोत्साहित करते हैं। एक वर्ष से अधिक पुराने मामले और अस्पष्ट मामलों को एचआरसी नहीं देख सकती है। यह बात सही है कि मानवाधिकार आयोग मानव अधिकारों की सुरक्षा के लिए बनाया गया है। इसे अधिक सशक्त बनाने की आवश्यकता है। इसे अपने आदेशों का पालन करवाने के लिए न्यायालय जैसी शक्ति प्राप्त होनी चाहिए। इसके कार्य का अधिक प्रचार प्रसार होना चाहिए। तीस सालों के सफ़र में Human Rights Commission ने अपनी उपयोगिता सिद्ध कर दी है और देश में हजारों मामलों में अपनी सिफारिश सरकार को दी है। धन्यवाद। जय भारत।